Film Industry की एक मशूर एक्ट्रेस के प्राइविट वीडियो लीक मामले को सामने लेकर चर्चा में आया है जिहां उनका प्राइविट वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में एक्ट्रेस आपत्ति जिनक हालत में नजर आ रही है इस बीच सोशल मीडिया यूजर्स दावा कर रहे हैं कि ये वीडियो डीप फेक वीडियो है जी हां तो वहीं अब तक एक्टरिस ने इस वीडियो को लेकर कोई खुलासा नहीं किया है लेकिन एक्टरिस ने हाल ही में अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से एक तस्वीर शेयर की है उस फोटो के नीचे की यूजर ने आपतिजनक कमेंट कर एक्टरिस को ट्रोल करने की कोशिश की एक्टरिस ने उस ट्रोलर को खरीखोटी सुनाई है मशूर तमिल और मल्यालम एक्ट्रेस ओविया इन दिनों अपने प्राइवेट वीडियो लीक मामले को लेकर सुरुखियों में है इस बीच ओविया का असली नाम हेलिन निलसन है ओविया ने प्रित्विराज सुकुमारन अभिजीत मल्यालम फिल्म कंगारू से अभिने की शुरुवात की दस साल बाद जब उन्हें बिग बॉस तमिल सीजन वन का हिस्सा बनने का मौका मिला तो उनकी लोग प्रियता और भी दुगनी हो गई इसके बाद इस शो को कमल हासन ने होस्ट किया था अब एक्ट्रेस अपने प्राइवेट वीडियो की वज़ा से दुबारा चर्चा में आ गई है इंटरनेट पर वायल हो रहे क्लिप में एक्ट्रेस आपति जनक हालत में नजर आ रही है कई सोशल मीडिया यूजर्स ने ये दावा किया है कि ये एक डीप फेक वीडियो है हलाकि ओविया या उनकी टीम इस विवाद स्पद मुद्दे पर सीधे तोर पर टिपनी करने से बच रही है ओविया ने शनिवार 12 अक्टूवर को इंस्टरग्राम पर अपनी एक तस्वीर साजा की जिसके कमेंट सेक्शन में एक नेटिजन ने उन्हें ट्रोल करने की कोशिश की और उनसे अपने निजी वीडियो का एक और हिस्सा साजा करने के लिए कहा जो की वाइरल हो रहा है एक्टरिस ने ट्रोलर को सीधा जवाब देते हुए कमेंट में लिखा अगली बार जरूर भाई हाला कि उनसे अपने इंस्टरग्राम पोस्ट के तहट टिपनिया बंद कर दी गई है टिपनियों के स्क्रीन शॉट वर्तमान में सोशल मीडिया पर व्यापक रूप से प्रसारित किये जा रहे है आपको बता दें कि ओविया ने 2009 में नलाई नामधे से तमिल सिनमा में डेब्यू किया था इसके बाद उन्होंने सिलानू ओरू, संदीपू, यामी रुका बयामी, हेलो नान पेई पेनेरू जैसे फिल्मों में काम किया अभिनेत्री को आखरी बार 2024 तमिल कॉमेडी ड्रामा बूमर अंकल में देखा गया था जिसमें उन्होंने एक कैमियो बूमिका निभाई ओविया ने अपने करियर की शुरुआत में मल्यालम फिल्मों में सहायक बूमिका निभाई थी जिहां वो साइर एक्ट्रेस के तौर पर अपने फिल्म के शुरुआत की थी कंगारू के अलावा उन्होंने पूथिया मुखम अपूर्वर जैसी फिल्म में की है मही कलामणी केरी निर्देशन सुर्गुमन ने उनसे संपर किया था और उनकी फोटो उनलाइन देखने के बाद डिरेक्टर ने उन्हें मुखे भूमिका के लिए चुना था अब जब एक्ट्रेस का प्राइवेट वीडियो लीक हुआ है तो वह दुबारा से एक बार चर्चा में आ गई है फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रही है आप सौगंध टीवी के साथ आप देख रहे हैं सौगंध टीवी सौगंध वतन की